कड़ाई देख रहा हो कितरी बड़ी बड़ी आती है क्या हुआ तो थर्ड प्लेस हमारा रहेगा जंतर मंतर जो मैं पिंक सेटी इधर साइड अंदर इधर जाओगी तो पिंक सेटी मिल जाएगा कि अधर जो जोगज पिर चलते हैं जंतर मंतर की जाएं पर यह कौन से और रही आँ रहे हैं राइस कैसा है खाने में बढ़ी हैं चलो टिकट ले लेते वह रहे हुआ तो इसके बाद दिखाते हैं आपको जंतर मंतर में इंट्री कर लिए हूं ये जंतर मंतर के अंदर में है और इदे प्लॉक में बता रहा था इदे आपनों देखो तो आप देखरो ना और अभी दूब भी नहीं है ना नहीं तो पता से बजाता है यह आप देखो यह देख सकते हो यंत्रडाज रिपेरड एडी नाइंटीन वन में यह बनाता नाइंटीस वन में देख रहा हो ना पूरा इदे साट आप चलते दिखाते हैं आपको यह घड़ी तो वह देख रहा है यह दो यह राशी निकालते थे इसको बोलते हैं कपाली यंत्र और यह उन्निस सोहग में बने था यह नाइनटीन बना था देख सकते हूं और राशियों करें इस निकालते थे चाहिए कोई भी राशी हो और भी चलते दर भी और दिखाता है जो पता हो दिखाते हैं आप जो वह मारे पीछे देख रहे हैं ये राशी निकाल दी थी पहले जवाने में जो राशी का इसे निकलता देखे राशी फल यंत्र है यह यह मकर मकर राशी का यंत्रों के साथ इद्र कि सारे आपको राशी इद्री से निकलते थे ऐसे पूरी मेश राशी विज राशी पूरा आप देखो विश कुछ इस तरीके से तो आप देखरो ना ऐसे करके निकालते थे तुला राशी इदर साइड में भी आपको दिख जाता है और यह आप देखो पाई निकालते कहा से थे भाई यह तो नहीं पता है ठीकिन इसमें मेजरमेंट लिखे हुए है इधर यह आप देख सकते यह पूरा यह देख आप जो शामने देखा है हो यह है घड़ी और यह धूप से देखा जाती है पूरी घड़ी और इसकी जो चमता है ना दो पूरा मेजर कर वे इसमें जो सकेल आप देख रहे हो यह स्केल है और इसे समेजर होते थे उधर साइट में भी यह पूरी जितना आप देख रहो यह घड़ी है जो कि लिखा हुआ है देखें यह अगे यह सम्राठ यंत्र धूप से गड़ी है यह और दो सेकेंड तक यह प पता है वह चीज आपको दिखाते हैं और भी पूरा यह आप देखो चेक करो और यहां भी आ सकते हो जैपूर में आप घूमने जंतर मंतर आप जंतर मंतर से बहार निकलोगे तो आपको मार्केम लेज जाएंगे आप राजस्तानी यह पर क्लॉथ होगरा भी ले सकते हो जो तो देखते हैं कैसा रहता है मैं बताता हूं अब तुकाइस हम आगे अमेर फॉर्ट के अंदर में और हम एक्स्प्लोर करने वाले हैं अमेर फॉर्ट और यह देखो छोड़ो तरह यह पावली कौन सा क्या नामे इसका कि पनना मीना कुंड यह पनना मीना कुंड है और यहीं पर भूल भूलिया के शूटिंग हुईती जो राजपाल बैटे रहते हैं लाजपाल यादो इधर साइड से और यह कुंड आप देख सकते हो और यह मंदिर के पास कि आदर से जादा सूटिंग यहीं पर हुई थी और इस इधर साइट से आप देखो इसे अंगल से सूट हुआ था जो बूल बूलया में राजपाल लिया तो जाते हैं इधर से इधर से यह सी पूरी सूट हुए थी इस मंदिर का यह गुम्मत आया था और यह रास्ते यहां स जिसमें बहुत सारे मुखपी की सोटिंग भी हुई है आप देखो शीर है आप देखो शीर है अजय के इस में आप दिखरो आमेर का फॉड जैसे अब इंट्री करोगे ना अमेरे किले के लिए आपको यह पर यह पे लॉकल मार्केट भी मिल जाते है इस बिले के अंदर में यह आप देशेते हैं पूरे जैसे पहले ज़वाने में ऐसे रहते थे यह बार्टेट वैसे आपर भी अभी भी है इधर आप देफो प्राइब तो काई समयर का के लिए हम लोग इंट्री कर रहे हैं तो कुछ बोलने का नए अभी नहीं वाओ ओपर जाने के बाद ही बोलेंगे जाए डंप ओके इधर से आप चलता हैं इंट्री करते ही देख रहे हो बाई एक दाम महराजा ओली फीलिंग हारी कि नहीं हारी पूरी भाई साथ ये चढ़ान देखो आप देखो अटे हूँ पर इधर साइड पूरा आप देख सेदो जहां आने के लिए आप सुब्ध टाइ तो पूरा एसा लगे का पूरा एक शहर बस जाता है पूरा उस अरीके से यह देखे और यहां पर आपको कप्डे मिल जाएंगे यह देखो यह देखो राजय सानी हरी चीज यहां पर बिल ला है इधर साइड फौर इधर आप देखें कि यह देखें के अंदर करें सब्सक्राइब पहले जवाने में ऐसे ही बनते थे पुरे किले जो आप देखने कर रहा है यह देख को रहुरा है यह देख रहा है आप इतना ज्यादा दूर पर फेला हुए पुरा और बूर बूलिया की शूटिंग मैंने आपको बताये थी कि यहीं पर हुई थी उमंदिर के उधर से और यहां से आप दिखोगे इंट्रिमाने की ती यह आप देखो और यह सब यू आप ले सकते हो मैं तो पहले काऊंगा अगर आपको जैपूर भूमना हो तो आप पहले इधर ही आओ तो कि इसमें काफी जादा टाइम जो है वो लग तो कि मैंने अमेर के अंदर आ गया हूं तो यहां पर आप दिवाने आम देख सकते हो और दिवाने आम ही है इधर साइड यह आप देख रहे ना यह दिवाने आम है और दिवाने आम क्या कहल लाता है जो प्रजा लोग रहते थे जो प्रजा लोग रहते थे यहां पर बैठ दीवाने आम है और दीवाने खास है तो अधिकारी मंतरी जो है राजा की इवो बैठते थे और यह जो प्लेस है और यहां पर जो फैसला उगरा कुछ नाया जाता था जो भी होता था था सभा लगती थी तो उदर सामने आप जो देख रहा हूँ ना राजा वो मन्डव टाइ बनब वह सेहमती रहती थी तब ही होता था यह बहुत इच्छी वात है राजास्थान के इसके अंदर में यह जिस बहुत है उच्छा था कि इसमें युक्वालिटी थी और राणी जो वहां से बैटके जो है यहां का सभा वहुत देखती थी कुछ से स्थी कहसे हैं दिवाने के दिवाने आम दो अंदर से कुछ इसरी के से दिखता है यह और यह पूरा मार्बल से बना गए आप यह देखो के पूरे मार्बल यह बने गए और इधर साइड भी नकाशी करके बनाएगे पूरे पीलर इस देखते हो और बहुत सारी मोवी की सूटिंग भी यहां पर हुई है और इस दिवालों पर आप दखो कि इतने प्यारी प्यारी निकाशिय करके यह बना हुआ है पूरा जिसा किसे ताजमाहल में बने है उस तरीके से अभी मैं दिखाता हूँ आपको कि आप देखो किस तरीके से फ्लावर यह पूरे दिवाल में बने हुए और इस तरीके से पूरी दिवाल में आपको यह दिख जाता है और जानते हो इसकी खास बात ही है जितने भी यह पैंट है सब नेच्छरल पैंट है यानि नेच्छल क्या सब वेजीटेबल्स और फ्रू अब यह मं अंदर आ गए और यह है शीष महल और इससाइड आपको देखोंगे पूरे आपको यहां से दिख रहे होंगे शीष से पूरे नकाशिक किये गए हैं यह पूरे यह देखिए पूरी दिवाल में पूरे आपको दिख जाएंगे जिट्रिवी डिजाइन आपको द साम नहीं है आपको अब आगए इसके अंदर में यह आप देखो यहां से इंजिट आ है तो गैस आप देखरो यह है बूल बुलिया और इधर से व्यू आप चेक करो यह आप देखरो ना पूरा किला और थाकान सा लग जाएगा यह देखो ओ और गैस में उपर आगया हूं हमें और यहां पर आप देखोगे तो पुराने जवाने के मिये यह तका आउं कुछी सरीके से लेकिन यह पे चिर acres भी न है अनके यह रुम देखो रिए अर चाई महारा ज़गा हो कि रॉमार डिखोगी तो कुछी तरीके's रहता है तो तो पुर अ कृश्ती ब人民शित करों नीट को और सामने आप दिख सकते हो गार्डन यह और इसमें केसर का यही प्तार रहे ना किसरोला के गार्डन तेसाइर है यहां को दिवाने की जगह पर आपको बताया है कि राणियों यहां को बैठने की जगह यही है इधर साइड से चलते दूश्रे लोकेशन पर आपको दिखाते हैं और यहां पर जो नकाशि करके दिवाले आप देख सकते हो किस तरीके से पुरी बनी हुई है तो आपने देखा आमेर का खिल्ला कुछी सरीकेज है ता हम ऑगजिट कर रहे हैं अंदर का ःजिता है तो जतना हो सका तो मैंरे आपको दिखाया था कर देक्स है इदर से आप पकान आपको तो गड़ेघा और यहां पर दो इंद और देख का फर्स्ट टाइम अगर आप बिजट करो तो एक या दो लोग साथ में रहो क्योंकि अकलिया पर विजट करना ज्यादा मुस्किल होता है और इदर सब्सक्राइब कि अ कि अ कि अ आत्व का एपर अाओ आपर आप जब को आत्वा आत्वार आपका आत्याथ कि अब भार निकलो कि तहान पर आपको mark知 भी है जो आपको बहुत सारे मिल जाते हैं अबकोילוvaamp Tadh पाने मिल जाती दिश्राइन समाने तो अपने हिसाग से खरीते है और जीप की पारकिंग इधर साइड आती है जो जीप लेकर आती है इधर साइड पर पर्पशन जो है 102 रुपर एक एक तो दो फिर पांच रुपर पर पर परैसे तो हैं जाहिस आप यहां पर बटकोग कि यहां पर खिला सकते हो कुछ भी देखो बूला हुआ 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 है ह carry तो प्रश्मीड है तो है हुआ है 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 ओक निवेगत तरह क्यों है आए-चैंटी निहीं अजय को तो आपने दिखा जल महल जो कि मैंने ड्रोन से आपको दिखाया था और यह विजट पॉइंट है और मैंने आपको बताया था यहां पर आपको समान हो गए राभी लेट और कल्चर जो जाजस्तानी कल्चर होते हैं आप उड्रेस पहन सकते हो देखो भाई पहना कस्मीरी तो दो रूपी में आप यहां पर ले सकते हो फोटो कर रहा कि चाहते हुआ तो सीटी और इदर साइडर में आपको दिखाता हूँ शाम के टायम मार्केट किसो सरीखे से जो जिखता है जैपूर का आप जो देखरो ना यह पूरा जैपूर के पूरा आप पिंक सिटी यहां इवनिंग भी हुए यह और इंग के तो आपको हुआम कर सकते हैं यहाँ है जो हुआ मैल वह शाम के बंद हो जाता है तकरीवान चार से पांच बज़े तक बंद हो जाता है तूरी बीविल्डिंग है आप दखो कि न तो आपको यहवा महल दिख जाएंगा नजर गड़ा के देखो भाईया हमारे आगे हम राजस्थान के यह देखो बाई खतरनाक यह आप जो मुरी मार्केट आप देखर हो ना यह मार्केट में आपको यह दिख जाएगा हावा महल जो की जैपूर का सबसे फेमस स्पोर्ट है और सबसे ज्यादा फोटे फोटो हो गया और भी हर एक सिस बहुत जादा लिए जाते हैं पर देखो अ अगल वगल आपको बहुत सारी मार्केट जो हैं यह मिल जाते हैं तो आपने देखा कुछ इसरीके से प्लेसर से जो जैपूर में आप घूम सकते हो तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में तब के लिए जैशिराम जैदादाम